नमस्कार दोस्तों, ज्ञानशाला के motivational story में आपका स्वागत है। आपका सपना अवश्य पूरा होगा यदि आपने सच्चाई और ईमानदारी से प्रयास किया है। कैप्टन गोपीनाथ इसकी मिसाल है। कैप्टन गोपीनाथ ने एक असंभव सा सपना देखा था, लेकिन ईमानदारी और सच्चाई के साथ उनका प्रयास ही था जिसने इस असंभव से स्वप्न को साकार किया। गुरूर रामास्वामी अयंगर गोपीनाथ, जिन्हें आमतौर पर कैप्टन गोपीनाथ के नाम से भी संबोधित किया जाता है, उनका जन्म साल उन्नीस सौ इक्यावन में कर्नाटक के गुरूर नामक एक छोटे से गांव में हुआ था। उनके पिता एक स्कूल में टीचर और लेखक थे। उनकी माताजी हाउसवाइफ थीं। कुल मिलाकर वो एक मध्यम वर्गीय परिवार से आते थे। कैप्टन गोपीनाथ ने इंडियन एयरफोर्स में पायलट के रूप में काम किया था और उनका ओहदा कैप्टन का था। उन्होंने भारतीय सेना में आठ वर्षों तक अपनी सेवाएं दी और उन्नीस सौ इकहत्तर के बांग्लादेश मुक्ति युद्ध में भी हिस्सा लिया था। इसी दौरान उन्होंने एक असंभव सा सपना देखा। उनका सपना एक ऐसे एविएशन कंपनी खोलने का था जो देश के गरीबों को भी हवाई सफर करवा सके। सोचिए, एक कैप्टन एविएशन कंपनी का सपना देख रहा है, है ना असंभव सी बात। लेकिन इतिहास वही बनाते हैं जिनकी डिक्शनरी में असंभव शब्द नहीं होता। कैप्टन गोपीनाथ भी ऐसे ही एक व्यक्ति हैं। उन्होंने अपने सपने को पूरा करने के लिए आर्मी से रिटायरमेंट ले लिया, लेकिन कोई सपना एक दिन में पूरा नहीं होता, उसके लिए कई पड़ाव से गुजरना होता है। वे भी इसके अपवाद नहीं थे। उन्होंने आर्थिक मजबूती के लिए डेयरी फार्मिंग, रेशम उत्पादन, poultry farming, hotel, Enfield bike deal, stock broker में अपना हाथ आजमाया और पैसा कमाया। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने डेक्कन एविएशन नाम से एक चार्टर्ड हेलीकॉप्टर सेवा शुरू की थी। इसके तहत उनका उद्देश्य वीआईपी लोगों के लिए चार्टर्ड हेलीकॉप्टर की सेवा को उपलब्ध करवाना था। अपने सपने को पूरा करने के लिए उन्होंने दूसरे वेंचर एयर डेक्कन को साल दो हज़ार तीन में शुरू किया। इसके तहत उन्होंने भारत में सस्ती कीमत पर हवाई यात्रा को संभव किया। कैप्टन गोपीनाथ की सफलता के तीन रीजन थे। पहला, एविएशन फील्ड में उनके पास अनुभव था, वे खुद पायलट थे और एविएशन फील्ड के तकनीकी पहलुओं को अच्छी तरह से समझते थे। दूसरा, उन्होंने धीरे-धीरे डिफरेंट फील्ड में काम करके बिजनेस संबंधी अनुभव को हासिल किया था। और सबसे महत्वपूर्ण, वो अपने सपने को पूरा करने के लिए ईमानदारी के साथ निरंतर प्रयासरत रहे और धैर्य बनाए रखा। तो दोस्तों, यदि हम भी धैर्य बनाए हुए ईमानदारी से प्रयास करें तो हम निश्चित ही सफल होंगे। अगर स्टोरी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए। धन्यवाद।